हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Let's Study India में। तो आज हम लोग पढ़ेंगे पीरियोडिक प्रॉपर्टीज़ में लास्ट प्रॉपर्टी जिसका नाम है electronegativity. तो आइए पढ़ते हैं हम लोग electronegativity को और इसके बारे में डिटेल से समझते हैं है क्या। तो हमारा देखिए जो electronegativity है, ठीक, वो एक, ठीक है, electronegativity क्या होती है? देखिए एलिमेंट की अपनी क्या होती है, टेंडेंसी होती है। जैसे किसी मॉलिक्यूल के अंदर हमारे पास क्या है, दो डिफरेंट टाइप्स के एटम्स हो, एक एटम लेस इलेक्ट्रोनिगेटिव हो, एक क्या हो, ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव। इलेक्ट्रोनिगेटिव का मतलब क्या होता है, ऐसे एटम जो क्या हो, इलेक्ट्रॉन को अपने तरफ अट्रैक्ट करने की टेंडेंसी रखते हो, ठीक है। <clears throat> वो कैसे पता चलेगा, तो उसको हम लोग आगे वीडियो में ही समझते रहेंगे। तो कहने का मतलब क्या होता है electronegativity, तो एटम की अपनी खुद की क्या होती है, एक टेंडेंसी होती है शेयर्ड इलेक्ट्रॉन को अपने तरफ अट्रैक्ट करने की। तो जैसे हम लोग एक एग्जाम्पल के थ्रू इसको आइए समझते हैं। पहले जैसे मैंने ले लिया एक एग्जाम्पल हाइड्रोजन क्लोराइड का, ठीक है। हाइड्रोजन क्लोराइड में हाइड्रोजन और क्लोरीन एक दूसरे के साथ, ठीक है, कोवैलेंट बॉन्ड से क्या है, जुड़े हुए हैं, शेयर किए हुए इलेक्ट्रॉन का, ठीक है। इसके बीच में क्या होता है, कोवैलेंट बॉन्ड होता है। कहने का मतलब हाइड्रोजन और क्लोरीन के, ठीक है, बीच में क्या है, दो इलेक्ट्रॉन का शेयर हुआ है। तो है क्या कि देखिए क्लोरीन जो है वो ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है। इलेक्ट्रोनिगेटिव का मतलब ये इसके पास टेंडेंसी क्या है, इलेक्ट्रॉन को खींचने की ज़्यादा है हाइड्रोजन के कंपेयर में। तो ये करता क्या है कि दोनों इलेक्ट्रॉन जो बॉन्ड वाले हैं, शेयर्ड इलेक्ट्रॉन जिसे बोलते हैं, उसे अपने तरफ क्या करता है, अट्रैक्ट करता है। तो अट्रैक्ट करेगा, ठीक है, तो जिसके वजह से क्या होगा, इस पे आ जाएगा हमारा पार्शियल निगेटिव, इस पे आता है पार्शियल पॉजिटिव। तो <clears throat> इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करने की जो टेंडेंसी है, ठीक है, किसी एटम की इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करने की जो टेंडेंसी होती है किसी इलेक्ट्रॉन को, शेयर्ड इलेक्ट्रॉन को, उसी को बोलते हैं हम लोग electronegativity. तो इसको देखिए यहाँ पर डिफाइन किया गया है, the tendency of an atom in a molecule, molecule मतलब वो कोवैलेंट बॉन्डेड वाला मॉलिक्यूल होना चाहिए, the shared paired electron towards itself, ठीक है, is known as electronegativity. अब यहाँ पर देखिए डिपेंड करता है कि एटम कितना ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव है। ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव होगा तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, electronegativity उसकी कम रहेगी तो कम अट्रैक्ट करेगा। electronegativity दोनों एटम की सेम रहेगी तब वहाँ पे क्या होता है, कोई चार्ज डेवलप नहीं हो पाता, इलेक्ट्रॉन कहाँ रहेगा, वो बॉन्ड के बीच में ही रहेगा। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे ले लिया एग्जाम्पल क्लोरीन का, ठीक है, सी एल टू मॉलिक्यूल, तो सी एल टू के दोनों क्या है, सेम टाइप के एटम के बीच में बॉन्ड बना हुआ है। तो जो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे इनके बीच में, इस बॉन्ड में जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो किस, वो दोनों क्लोरीन की तरफ क्या होंगे, इक्वली ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट होंगे, यानी दोनों इलेक्ट्रॉन दोनों क्लोरीन के पास क्या है, इक्वल है, क्योंकि दोनों की electronegativity क्या है यहाँ पे सेम है, ज़्यादा इलेक्ट्रॉन कोई खींचेगा नहीं। एच टू का केस ले लीजिए, ठीक है, तो ये सब क्या होते हैं, homoatomic molecules. Homoatomic means ऐसे मॉलिक्यूल जिसमें सेम टाइप के एटम्स हों, तो वहाँ पे कोई भी चार्ज सेपरेशन या पोलरिटी जनरेट नहीं होती। लेकिन अगर मॉलिक्यूल में क्या होगा, एक ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव एक कम इलेक्ट्रोनिगेटिव, तो वहाँ पे क्या होगा, ज़्यादा वाला इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, जिसकी वजह से बॉन्ड क्या बन जाएगा, पोलर नेचर का बन जाएगा, यानी इसके अंदर क्या हो जाएगा, partial covalent partial ionic nature generate generate हो जाता है बॉन्ड के अंदर। तो आइए हम लोग पहले बात करते हैं, ठीक है, पीरियोडिक टेबल्स में, ठीक है, electronegativity कैसे हम लोग समझेंगे, सारे एलिमेंट में electronegativity किस तरीके से हम लोग को दिखाना है। तो ये देखिए कई सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। तो पहला फैक्टर हमारा आएगा यहाँ पे <clears throat> साइज ऑफ एन एटम। ये कहीं ना कहीं क्या होता है, एटम के साइज पे डिपेंड करता है। एटम की साइज मतलब जैसे हम लोग पीरियोडिक टेबल में चलते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने कोई एक, ठीक है, पीरियड्स जैसे ले लिया, देखिए sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur और क्लोरीन, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या है, ये एक थर्ड पीरियड के एलिमेंट को यहाँ पे लिया गया है। तो थर्ड पीरियड के एलिमेंट जैसे मान लीजिए यहाँ पे लिख दिया मैंने सोडियम, ठीक, एटॉमिक नंबर ग्यारह, फिर मैग्नीशियम पे चले गए बारह पे, एल्युमिनियम हो गया हमारा तेरह, ठीक, सिलिकॉन हो गया ये चौदह, फास्फोरस पंद्रह, सल्फर हो गया हमारा सोलह और क्लोरीन हो गया सत्रह। तो इस तरीके से हम लोग क्या किए, पीरियड थ्री, थर्ड पीरियड्स के क्या एलिमेंट है। तो थर्ड पीरियड के एलिमेंट में देखा जाए तो इस तरह से क्या हो रहा है, एटॉमिक नंबर देखिए हमारा इंक्रीज हो रहा है। हमें पता है कि एटॉमिक नंबर जब बढ़ेगा तो नंबर ऑफ प्रोटॉन बढ़ेंगे, नंबर ऑफ प्रोटॉन बढ़ेगा तो क्या होगा, वो आउटर इलेक्ट्रॉन को या जो भी उसके पास क्या होंगे सेल में उसके इलेक्ट्रॉन होंगे, उसको क्या करेगा, अपनी तरफ अप्रोच करेगा, अट्रैक्ट करेगा, जिसकी वजह से क्या होता है, साइज डिक्रीज करता है। यानी जब हम लोग मूव करते हैं किसी पीरियड में लेफ्ट टू राइट तो साइज क्या करती है, डिक्रीज करती है। तो ये हमें ध्यान देना है। यहाँ पे देखिए साइज डिक्रीज कर रहा है, इसे साइज के ऑर्डर में यहाँ पे लिखा गया है। तो जब साइज डिक्रीज करेगा तो electronegativity का मतलब क्या है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करने की टेंडेंसी। तो जितना छोटा एटम का साइज होगा, ठीक है, उसमें होगा क्या, electronegativity क्या होती है उसकी उतनी ज़्यादा होगी। तो यहाँ पे हमें एक चीज़ समझना है कि साइज, ठीक, जितना कम होगा electronegativity क्या होगी, उतनी यहाँ पे बढ़ जाती है। तो ये हमें ध्यान देना है ये फॉर्मूला, ठीक। तो यहाँ पे लिखा गया है greater the size as well as less value of electronegativity, यानी साइज बढ़ी तो electronegativity कम और साइज कम तो electronegativity क्या होगी, ज़्यादा होगी। जब हम क्या करेंगे, किसी पीरियड में लेफ्ट टू राइट चलेंगे। अब ऐसा क्यों होता है, तो इसके रीज़न की अगर बात करें तो देखिए है क्या, कि साइज अगर बड़ी है किसी एटम की, ठीक है, तो साइज ज़्यादा है का मतलब क्या होगा, उसके जो इलेक्ट्रॉन है वो डिस्ट्रीब्यूट है इसमें पूरे अच्छे से। जैसे मान लीजिए यहाँ पे क्या है, ग्यारह इलेक्ट्रॉन हमारे पास है, इसमें इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है, जैसे बढ़ रहे हैं, तो इलेक्ट्रॉन जैसे जैसे बढ़ते हैं, ठीक है, वैसे वैसे क्या होगा, <clears throat> न्यूक्लियस पे क्या होगा, चार्ज भी इंक्रीज होगा, क्योंकि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन बढ़ते हैं। तो कहने का मतलब इसमें होगा क्या कि इफेक्टिव न्यूक्लियस चार्ज, देखिए यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है, तो न्यूक्लियस क्या होता है, चार्ज वहाँ पे ज़्यादा होगा, ठीक है, न्यूक्लियस चार्ज ज़्यादा होगा, जिसकी वजह से जो भी इनकमिंग इलेक्ट्रॉन होंगे उसे, ठीक है, ये एटम क्या करेगा, जो छोटे वाले होंगे वो ज़्यादा अट्रैक्ट करेंगे इनके कंपेयर में, ठीक है, क्योंकि उसका न्यूक्लियस क्या होगा, इफेक्टिव होगा, साइज स्मॉल है तो न्यूक्लियस का इफेक्ट ज़्यादा रहेगा, साइज बड़े होने से क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का डिस्ट्रीब्यूशन हमारा बढ़ जाता है, ठीक। ठीक है, तो जैसे जैसे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए दिया है, this is happen because the electron bring away from the nucleus. यहाँ पे इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से क्या हो रहा है, दूर जा रहे हैं, तो न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन दूर जाएंगे तो आने वाले इलेक्ट्रॉन में क्या होगा, रिपल्सन होगा, तो अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन क्या है, न्यूक्लियस के नज़दीक है, तो जो भी इलेक्ट्रॉन आएगा उससे क्या करेगा, आसानी से ये भी क्या करेगा, अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेगा, ठीक। तो ये हमें ध्यान देना है, साइज घटने से इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज करेगा, ठीक। अब देखिए सेकेंड फैक्टर हमारा आता है न्यूक्लियर चार्ज, ठीक है। तो ये देखिए न्यूक्लियर चार्ज पे भी डिपेंड कर रहा है। अब यहाँ पे देखिए है क्या कि साइज और न्यूक्लियर चार्ज दोनों चीज़ें अलग अलग हैं, यहाँ पे ध्यान देना है। Greater the value of nuclear charge will result the greater the value of electronegativity. This is happen because increase the nuclear charge, ठीक है, electron attract greater with force. कहने का मतलब जैसे मान लीजिए हमारे पास क्या है, दो एटम्स हैं और दोनों के पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या है, सेम है, लेकिन न्यूक्लियर चार्ज एक का ज़्यादा है, दूसरे का न्यूक्लियर चार्ज क्या है, कम है। तो न्यूक्लियर चार्ज जिसका ज़्यादा होगा, यानी जिसमें क्या होंगे, नंबर ऑफ प्रोटॉन या पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा होंगे, वो इलेक्ट्रॉन को ज़्यादा क्या करता है, अपने ओर अट्रैक्ट करता है। जैसे मैं अगर एग्जांपल ले लूँ Na प्लस के केस में, ठीक, तो Na प्लस मान लेते हैं हम लोग, या हम लोग कोई और एग्जांपल लेते हैं। देखिए जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैं ले लिया O टू माइनस और यहाँ मैं ले लिया F माइनस का केस, ठीक है, या ऑक्सीजन या फ्लोरीन ही ले सकते हैं, दोनों में कोई, ठीक है। ऑक्सीजन ले लिए हम लोग, यहाँ फ्लोरीन ले लिए, तो ऑक्सीजन के पास क्या होते हैं, एटॉमिक नंबर इसका एट, ठीक है, इसका एटॉमिक नंबर क्या है, नाइन है, तो इसके पास क्या है, नौ इलेक्ट्रॉन, इसके पास क्या है, आठ इलेक्ट्रॉन है। तो अब देखिए ऑक्सीजन क्या करता है, इसके पास आठ इलेक्ट्रॉन है, तो इसके न्यूक्लियस के अंदर क्या होंगे, आठ प्रोटॉन भी होंगे, यानी एट इसके पास प्रोटॉन भी है। अब इसके पास क्या है, नौ इलेक्ट्रॉन है, तो और क्या होंगे, नाइन, इसके पास प्रोटॉन भी होंगे, यानी पॉजिटिव चार्ज देखिए यहाँ पे ज़्यादा है, ठीक। और इस पे क्या है, न्यूक्लियर चार्ज क्या होगा, ज़्यादा होगा, तो ये इलेक्ट्रॉन क्या करता है, ज़्यादा तेजी से अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा ऑक्सीजन के कंपेयर में, यानी इसका electronegativity क्या होगा, यहाँ पे ज़्यादा होगा। अगर मैं इसके पहले वाला एटम क्या ले लूँ, नाइट्रोजन ले लूँ, तो इसका एटॉमिक नंबर कितना है, सेवन है, इसके पास क्या होंगे, सेवन इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है, और सेवन इसके पास प्रोटॉन भी होंगे, पॉजिटिव चार्ज भी इसके पास क्या साथ है, यानी इस पे क्या है न्यूक्लियर चार्ज, प्रोटॉन इससे ही क्या होता है न्यूक्लियर का चार्ज डेवलप होता है, जितने प्रोटॉन होंगे उतना पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा, न्यूक्लियर चार्ज क्या होगा ज़्यादा होगा, ठीक। तो इसका न्यूक्लियर चार्ज सबसे अधिक है तो ये ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, तो electronegativity फ्लोरीन की क्या होगी सबसे ज़्यादा हो जाती है यहाँ पे, ठीक। देखिए हमारा लास्ट फैक्टर आता है जिसका नाम है, ठीक है, इफेक्ट ऑफ सब्सटीट्यूएंट, ठीक। सब्सटीट्यूएंट का मतलब होता है, ऐसे मान लीजिए किसी मॉलिक्यूल्स के अंदर, ठीक है, हमारे पास मॉलिक्यूल के साथ मॉलिक्यूल क्या है, कोई मॉलिक्यूल है उसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के एटम क्या हुए हैं, बॉन्डेड है। अब उस बॉन्डेड एटम में अगर मान लीजिए कोई एटम ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव है या कोई एटम कम इलेक्ट्रोनिगेटिव है, तो उससे क्या इफेक्ट पड़ेगा, जो एटम क्या होगा सेंटर में होगा उसके ऊपर। तो हम लोग यही देखिए देख लेते हैं यहाँ पे एग्जांपल, जैसे मान लीजिए यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, सब्सटीट्यूएंट मतलब कोई ग्रुप अलग से ऐड हो जाए। जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया हुआ है सी एच आई थ्री का और एक एग्जाम्पल आप लोगों का है सी एफ आई का। तो इसको देखिए हम लोग समझते हैं पहले यहाँ पे ये क्या कहना चाह रहा है। जैसे अगर मैं यहाँ पे ले लूँ मीथेन का केस, ठीक है, सी एच फोर, तो सी एच फोर जैसे है तो यहाँ पे क्या है, कार्बन के अगल बगल केवल चार हाइड्रोजन एटम अटैच है। अब हमें पता है कि हाइड्रोजन जो है वो क्या होता है, लेस इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है कार्बन के कंपेयर में, ये इलेक्ट्रॉन खींचने की टेंडेंसी क्या है इसके पास कम है। लेकिन अगर यहाँ पे कोई सब्स्टिट्यूएंट ऐड हो गया, जैसे मान लीजिए यहाँ पे हाइड्रोजन को हटा के मैंने यहाँ पे क्या ऐड कर दिया, एक आई लगा दिया। अब यहाँ पे हाइड्रोजन को रिप्लेस करके मैंने ऐड कर दिया आयोडीन, ये हो जाएगा सी एच थ्री आई, ये आयोडीन आ गया। अब मैं क्या एग्जांपल लेता हूँ <clears throat> यहाँ पे, ठीक है, सी एच आई, ठीक है, दिया है ना, for example carbon atom C F I acquire the greater positive than the C H I, ठीक, सी एच थ्री आई। तो अगर मैंने यहाँ पे सी एच थ्री आई के जगह पे अब मैंने आई को एक बार रिप्लेस करके यहाँ पे क्या कर दिया, एफ ऐड कर दिया। तो अब यहाँ पे हमें ध्यान देना है आयोडीन और फ्लोरीन के केस में। तो हमें पता है देखिए हैलोजन्स जो होते हैं उनमें क्या होता है, सबसे इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है फ्लोरीन, फिर उसके उससे धीरे धीरे क्या होता है डिक्रीज करती है इलेक्ट्रोनिगेटिव, फिर क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। तो यहाँ पे क्या है, एक में आयोडीन जुड़ा है, एक में फ्लोरीन, यानी मैंने हाइड्रोजन को रिप्लेस कर करके दो अलग अलग सब्स्टिट्यूएंट ऐड कर दिए, एक में ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव, एक में कम इलेक्ट्रोनिगेटिव। तो जो फ्लोरीन होगा वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को यहाँ से ज़्यादा अट्रैक्ट करेगा अपनी तरफ, और इस पर जो पॉजिटिव चार्ज डेवलप होगा वो क्या होगा, ज़्यादा होगा आयोडीन वाले के कंपेयर में, क्योंकि आयोडीन की electronegativity क्या है, कम है। तो कहने का मतलब यहाँ पे जो पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो रहा है वो ज़्यादा है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो रहा है वो क्या है, कम है, due to the electronegative atom which is attach on the carbon atom, ठीक। तो <clears throat> यही हमें ध्यान देना है यहाँ पे। तो फ्लोरीन मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव है, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ इसकी electronegativity क्या है, ज़्यादा है और जो आयोडीन है इसकी electronegativity यहाँ पे कम है, ठीक है, फ्लोरीन के कंपेयर में। तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, तो ज़्यादा पॉजिटिव ज़्यादा निगेटिव चार्ज डेवलप होगा, यानी जो कार्बन यहाँ पे होगा उसको हाईली पॉजिटिव चार्ज होगा, लेकिन यहाँ पे जो कार्बन होगा वो क्या होगा, इसका पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे, ठीक है, कम होगा। तो ये जो एरो है यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये क्या बनेगा, लेस पॉजिटिव बन जाएगा, और ये क्या बन जाएगा, हाईली पॉजिटिव चार्ज ये वाला कार्बन बनेगा, ठीक, ड्यू टू द, ठीक है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव ग्रुप फ्लोरीन। और देखिए एग्जांपल और भी दिया हुआ है, जैसे मैंने यहाँ पे ले लिया C F three I is the more electronegative than C S three I, ठीक। अगर मैं यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम को ऐड कर दूं, जैसे एग्जांपल और ले सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे देखिए दिया हुआ है सी एफ थ्री आई और एक सी एस थ्री आई का केस है, इसको भी देख लेते हैं। जैसे हमारे पास क्या है कि क्लोरीन के साथ तीन फ्लोरीन और एक आयोडीन अटैच है, और दूसरा एग्जाम्पल दिया हुआ है कार्बन के अगल बगल, ठीक, तीन हाइड्रोजन सी एच थ्री आई और एक यहाँ पे क्या है, आयोडीन अटैच है। तो आयोडीन को फिक्स कर दिया गया है और हाइड्रोजन तीनों रिप्लेस करके, ठीक है, तीन फ्लोरीन यहाँ पे क्या कर दिए हैं, ऐड कर दिए हैं। तो कहने का मतलब देखिए इसके अगल बगल तीन इलेक्ट्रोनेगेटिव ग्रुप है जो कि क्या है, बहुत हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इलेक्ट्रॉन खींचने की टेंडेंसी क्या है इनके अंदर बहुत ज़्यादा है। तो ये कार्बन क्या होगा, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज इस पर डेवलप होगा। आयोडीन तो दोनों में सेम है तो इसका इफेक्ट जितना यहाँ होगा उतना यहाँ होगा, लेकिन इस कंडीशन में क्या है, ये कार्बन खुद हाइड्रोजन से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो कार्बन अपने तरफ इलेक्ट्रॉन को हाइड्रोजन से खुद खींचता है, तो इस पर पॉजिटिव चार्ज क्या होगा, डेवलप नहीं हो पाएगा, इस पर पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा डेवलप होगा। तो ये हम लोग यहाँ पे समझ सकते हैं, इलेक्ट्रोनेगेटिव ग्रुप जितना अच्छा रहेगा वो उतना क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन क्लाउड को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा और दूसरा एटम पॉजिटिव चार्ज बन जाएगा। तो अब देखिए हमको देखना है ट्रेंड्स के बारे में। ट्रेंड्स मतलब ग्रुप और पीरियड में जब हम लोग चलते हैं लेफ्ट टू राइट या टॉप टू बॉटम, तब electronegativity में कौन सी चेंजिंग आएगी। तो ये हमारे पास क्या है, पीरियोडिक टेबल है, जिसमें हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कुछ एलिमेंट्स दिए हुए हैं, ठीक है, फर्स्ट पीरियड, सेकेंड पीरियड, इस तरह से। तो किसी भी पीरियड को हम लोग यहाँ पर लेके क्या करते हैं, समझ लेते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पर दिया गया है पीरियड्स में ये क्या चेंजिंग आएगा, तो हमें पता है कि as we move across the period from left to right, nuclear charge increase करता है। कैसे? क्योंकि एटॉमिक नंबर इंक्रीज करेगा, सेल का साइज क्या होगा, डिक्रीज करेगा। और उसके बाद एटॉमिक साइज डिक्रीज करता है और न्यूक्लियर चार्ज यहाँ पे इंक्रीज करता है। ये हमें ध्यान देना है जब लेफ्ट टू राइट चलते हैं तो। Therefore the value of electronegativity, ठीक है, वो क्या करेगी, इंक्रीज करेगी। तो ये बात मैंने पहले ही बता दिया था, इसमें मैंने एग्जाम्पल जो लिया था सोडियम टू, जब हम लोग क्या कर रहे थे, क्लोरीन चल रहे थे थर्ड पीरियड वाले में एग्जाम्पल में, तो वहाँ क्या हो रहा था, वहाँ जब लेफ्ट टू राइट, वहाँ पे लेफ्ट टू राइट था तो यही पीरियड हम लोग यहाँ से लिए थे, सोडियम, मैग्नीशियम, ठीक है, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine और ठीक है, ठीक है, क्लोरीन तक लिया लिया था, लिया था यहाँ पे मैंने। तो इस पीरियड की अगर बात करेंगे तो क्या हो रहा है, यहाँ पे एटॉमिक नंबर बढ़ने के साथ साथ क्या हो रहा है, हमारा साइज डिक्रीज कर रहा है और इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज भी बढ़ रहा है, क्योंकि सेल्स क्या है वहाँ पे क्लोज हो जा रहे हैं, न्यूक्लियर का चार्ज ज़्यादा है, इफेक्टिव है, तो ये आने वाले इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, आसानी से अपने तरफ अट्रैक्ट कर लेगा। कहने का मतलब लेफ्ट टू राइट मूव करने से, ठीक है, electronegativity की वैल्यू क्या होती है, हमेशा इंक्रीज करती है। तो यहाँ पे हमें ध्यान देना है, when moving from left to right in a period electronegativity increase, ठीक है, विथ डिक्रीज इन साइज, या बोल सकते हैं इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होने के साथ साथ। तो ये हमें इतनी चीज़ें यहाँ पे क्या करना है, ध्यान देना है, ठीक है, जब हम मूव करेंगे कहाँ, अलोंग द पीरियड्स। किसी भी पीरियड की बात कर सकते हैं, ठीक है, जरूरी नहीं है कि इसी में हो ऐसा, first period, second period, third period कहीं भी लेंगे तो इस तरह से क्या करेगा, वो डिक्रीज करेगा हमारा, ठीक है, साइज डिक्रीज करने के साथ electronegativity वैल्यू क्या होगी, बढ़ती रहती है हमेशा। अब देखिए यहाँ पे जहाँ भी हम लोग एग्जाम्पल की बात करेंगे लेफ्ट टू राइट चलने की, तो हम लोग क्या करते हैं, बस क्लोरीन तक यानी हैलोजन तक ही चलते हैं। हैलोजन की electronegativity क्या होती है, सबसे ज़्यादा होगी तब, क्योंकि जब इधर से इधर घट रही है तो घटते घटते साइज यहाँ से यहाँ क्या हो रहा है, घट रहा है, electronegativity की वैल्यू बढ़ रही है, तो बढ़ते बढ़ते सबसे अधिक क्या होंगे, electronegativity होती है हैलोजन की, ठीक। अब हैलोजन के बाद electronegativity की वैल्यू क्या होती है, धीरे से वो घट जाती है, क्योंकि वहाँ पे क्या आ गया, नोबल गैस आ जाते हैं। तो नोबल गैसेस क्या है, वो ऑलरेडी फुल फिल्ड है, उनके आउटर इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, पहले से ऑक्यूपाइड है उनके पास, उनका ऑक्टेट क्या होता है, कंप्लीट होता है, तो वो किसी इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट नहीं करते हैं। जैसे इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी की बात थी, तो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन वाले क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को गेन नहीं कर रहे थे, जब ऐसे इस तरह electronegativity भी में भी क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट नहीं करेंगे, क्योंकि इनका क्या है, आउटर सेल फुल फील्ड है। तो electronegativity की जब भी हम लोग बात करेंगे तो फर्स्ट पीरियड से लेकर, ठीक है, हमेशा कहाँ चलेंगे, लेफ्ट टू राइट चलेंगे, कहाँ तक, हैलोजन तक ही चलेंगे, यानी ग्रुप 70 तक ही चलेंगे, ठीक है। हैलोजन की बात यहाँ पे नहीं करते, इनकी electronegativity क्या होती है, एकदम लेस होती है, यानी एक अट्रैक्ट नहीं करते इलेक्ट्रॉन को, क्योंकि ऑलरेडी क्या है, फुल फील्ड है इनके सेल, ठीक है। आइए देख लेते हैं ग्रुप में, जो कि हमारा यही इंपॉर्टेंट है ज़्यादा ग्रुप वाला, ठीक। यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। There is an increasing in the atomic number as we moving down the group. Modern periodic table में जब हम लोग क्या करते हैं, टॉप टू बॉटम आते हैं, हमें पता है एटॉमिक नंबर इंक्रीज कर रहा है, एटॉमिक नंबर इंक्रीज कर रहा है और न्यूक्लियर चार्ज भी इंक्रीज करता है, लेकिन देखिए लेफ्ट टू राइट चले चाहे, ठीक है, टॉप टू बॉटम चले, एटॉमिक नंबर तो इंक्रीज करेगा। और लेकिन हमारा है क्या कि देखिए जब टॉप टू बॉटम आते हैं और न्यूक्लियर चार्ज भी इंक्रीज करता है, दोनों केसेस में नंबर, एटॉमिक नंबर बढ़ेगा तो इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे, इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे तो प्रोटॉन बढ़ेगा, प्रोटॉन की वजह से क्या इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन है क्या कि जो लेफ्ट टू राइट जब चलते हैं तो वहाँ पे क्या होता है कि जो सेल फिक्स होते हैं, ठीक है, सेल में इलेक्ट्रॉन बढ़ते हैं, नंबर ऑफ सेल वहीं रख के वहीं रहते हैं, ठीक है, नंबर ऑफ सेल क्या होते हैं, फिक्स रहते हैं, तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज वहाँ पे क्या होता है, ज़्यादा होने की वजह से electronegativity बढ़ रही थी। लेकिन जब टॉप टू बॉटम आते हैं तो हमारा क्या होता है, एटॉमिक नंबर तो बढ़ रहा है, एटॉमिक नंबर भी बढ़ेगा और न्यूक्लियर चार्ज भी बढ़ेगा, लेकिन नंबर ऑफ सेल इंक्रीज करते हैं। तो हमें यही ध्यान देना है, जब भी टॉप टू बॉटम आएंगे तो न्यूक्लियर चार्ज बढ़ने के साथ साथ क्या होता है, नंबर ऑफ सेल भी इंक्रीज करते हैं, जो कि क्या होते हैं, डोमिनेटिंग होते हैं over the electro effective nuclear charge. तो ये हमें ध्यान देना है कि जो अगर सेल बढ़ेंगे तो न्यूक्लियस का जो इफेक्टिव चार्ज होगा वो डोमिनेट हो जाता है, यानी वो ज़्यादा इफेक्टिव नहीं रह जाता। तो यहाँ पे देखिए यही बात लिखा गया है जिसको हमें ध्यान देना है। The nuclear charge also increases but effort of increase the nuclear charge overcome by the addition of shell. ठीक, जैसे जैसे सेल ऐड होते रहते हैं, न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है लेकिन सेल भी बढ़ रहा है, तो वो क्या करता है, जो सेल नंबर ऑफ सेल जो इंक्रीज कर रहे हैं वो न्यूक्लियर चार्ज को ओवरकम कर देते हैं, यानी उसको डोमिनेट कर देते हैं, बढ़ने का कोई फायदा नहीं होता है। ठीक है, hence the value of electronegativity decrease, तो electronegativity वैल्यू क्या होगी, वहां पे डिक्रीज कर जाती है। ठीक, तो ये मत समझिएगा कि न्यूक्लियर चार्ज अगर बढ़ेगा तो electronegativity वैल्यू क्या होगी, हमेशा बढ़ेगी। ठीक है, वो बढ़ेगी कब, जब सेल नहीं बढ़ेगा तो। अगर सेल बढ़ गया तो electronegativity वैल्यू क्या होती है, घट जाती है। ठीक है, ये केस हमारा कहाँ आता है, टॉप टू बॉटम। जैसे हम लोग यहाँ पे एग्जाम्पल ले लें और इस चीज़ को आइए समझ लेते हैं थोड़ा सा। जैसे मैंने ले लिया यहाँ पे कोई भी एक केस, ठीक है, हम लोग क्या करते हैं, सबसे बेस्ट एग्जाम्पल लेते हैं हैलोजन वाले केस का। तो हैलोजन में देखिए कौन कौन से एलिमेंट है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एस्टेटीन। ठीक है, तो ये हमारे पांच के पांच हैलोजन है। तो अगर मैं इसको देखूं तो देखिए है क्या यहाँ पे, टॉप टू बॉटम जब चलते हैं तो है क्या कि देखिए एटॉमिक नंबर इंक्रीज कर रहा है, एटॉमिक नंबर बढ़ा <coughs> और सेल भी क्या हो रहा है यहाँ पे इंक्रीज कर रहा है, यानी न्यूक्लियर चार्ज भी बढ़ रहा है टॉप टू बॉटम आने पे। देखिए क्या क्या है कि एटॉमिक नंबर इंक्रीज किए, ठीक, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज भी क्या हो रहा है, इंक्रीज करेगा, लेकिन द नंबर ऑफ सेल्स, ठीक, वो भी क्या कर रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं।
अब जब नंबर ऑफ सेल भी बढ़ेगा और इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा तो जो नंबर ऑफ सेल्स होता है वो क्या करता है, डोमिनेटिंग होता है over the effective nuclear charge. तो हमें ध्यान देना है, यानी इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज अब इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करने में उतना इफेक्टिव नहीं होगा, ठीक है, वो क्योंकि सेल बढ़ रहा है। तो यहाँ पे देखिए है क्या कि जब टॉप टू बॉटम आते हैं तो सेल बढ़ते हैं, ठीक है, इस तरह से क्या हो रहा है, सेल्स इंक्रीज कर रहे हैं सभी एटम्स के, ठीक है, केसेस में। तो नंबर ऑफ सेल जब बढ़ेंगे, ठीक है, तो हमारा क्या होता है कि जब इनकमिंग इलेक्ट्रॉन होगा तो यहाँ पे देखिए इफेक्टिव चार्ज यहाँ जो सेल कम है इलेक्ट्रॉन यहाँ पे कम होंगे, ठीक है, तो आसानी से इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, न्यूक्लियस का इफेक्ट यहाँ ज़्यादा होगा क्योंकि जितने सेल कम रहेंगे अपकमिंग इलेक्ट्रॉन जो होगा वो क्या करेगा, इजिली न्यूक्लियस तरफ अट्रैक्ट होगा। बाकी नंबर ऑफ सेल बढ़ने से क्या होता है, इलेक्ट्रॉन क्लाउड बढ़ेगा, जिसके वजह से वो रिपेल कर देता है आने वाले इलेक्ट्रॉन को। तो ये इलेक्ट्रॉन क्या होगा, इजिली अट्रैक्ट होगा यहाँ से, ठीक। और ये क्लोरीन क्या करेगा, अब थोड़ा कम अट्रैक्ट करेगा, ब्रोमीन क्या करेगा, और थोड़ा कम अट्रैक्ट होगा, क्योंकि नंबर ऑफ सेल यहाँ पे क्या हो रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं। तो टॉप टू बॉटम चलने पर, ठीक है, तो यहाँ बोल देंगे कि शेल इंक्रीज करने से electronegativity की वैल्यू क्या होती है, डिक्रीज कर जाती है, ठीक। तो इसका मेन रीज़न क्या है, यही है जो कि हमें ध्यान दे के चलना है, ठीक है। तो सबसे अधिक देखिए है क्या, अब मैं ओवरऑल अगर बात करूं पीरियोडिक टेबल में electronegativity के केस में, तो अगर मैं पूछूं कि सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव कौन है, ठीक है, पूरे पीरियोडिक टेबल में, तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि है क्या कि जब हम लोग लेफ्ट टू राइट चल रहे थे तो साइज क्या हो रही थी, डिक्रीज कर रही थी, फिर टॉप टू बॉटम चल रहा है तो साइज फिर क्या कर रही है, इंक्रीज कर रही है। तो लेफ्ट टू राइट जब चल रहे थे हैलोजन को छोड़, अरे सॉरी नोबल गैस को छोड़ देते हैं हम लोग, हैलोजन तक की बात करेंगे। तो यहाँ से यहाँ क्या हो रही है, साइज डिक्रीज कर रही है, तो electronegativity की वैल्यू बढ़ती सबसे अधिक किसकी होगी, इसकी होगी सबसे हाईएस्ट, ठीक, इस एलिमेंट की, यानी फ्लोरीन है यहाँ पे, ठीक है। यानी यहाँ जब चलेंगे सत्रह ग्रुप तक चलेंगे, सेवनटीन ग्रुप का पहला एलिमेंट क्या है, क्लोरीन है। फिर उसके बाद धीरे धीरे electronegativity की वैल्यू डिक्रीज कर रही है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ हमारा क्या हुआ, बढ़ा, यहाँ से यहाँ फिर डिक्रीज किया electronegativity. तो ओवरऑल हमारे पास कौन एलिमेंट सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव होगा, तो फ्लोरीन सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव यहाँ पे हमारा बन जाता है पूरे पीरियोडिक टेबल में। तो ये चीज़ हमें ध्यान देके चलना है। तो यहाँ देख लीजिए पीरियोडिक टेबल गिवन है आप लोगों का, ठीक है, जिसमें कि fluorine is a more electronegative element, ठीक है, इन ओवरऑल, ठीक है, एलिमेंट, सभी एलिमेंट में क्या है सबसे अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव, यही हमारे पास एलिमेंट मिलता है यहाँ पे, ठीक, जिसको कि हमें ध्यान देके चलना है। तो ये हमारे पास क्या हो गया, फ्लोरीन का केस हो गया।
फिर देखिए एक लास्ट हमारे पास, ठीक है, एक देखिए लास्ट आता है यहाँ पे, ठीक है, जिसको हम लोग क्या करते हैं समझ लेते हैं। देखिए है क्या कि electronegativity effect on covalent bonding. तो कोवैलेंट बॉन्डिंग में electronegativity का इफेक्ट क्या पड़ता है, कहने का मतलब अगर किसी एटम के बीच में, ठीक है, कोवैलेंट बॉन्ड बने हुए हैं एटम्स के बीच में, तो उसमें जो ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम होगा उसका इफेक्ट क्या होगा कोवैलेंट बॉन्डिंग पे। तो ये तो ठीक है इजी है, जैसे देखिए यहाँ समझ सकते हैं, the electronegativity of the two bonded atoms play a big role, ठीक, to strength of covalent bond, ठीक है। तो इससे हमें स्ट्रेंथ को भी, की भी बात क्या हुई पता चलेगी कि कोवैलेंट बॉन्ड का स्ट्रेंथ क्या है, अगर electronegativity को हम लोग समझ लिए तो। यहाँ पे दिया है if the electronegatives bonded atom are same, ठीक है, सेम का मतलब होमोन्यूल, ठीक है, होमोन्यूक्लियर मतलब अगर बॉन्ड में दोनों एटम सेम electronegativity के हैं, जैसे मैंने एग्जांपल शुरू में दिया था सी एल टू का, एच टू का, बी are to का, आई टू का, ये सब क्या है सेम electronegativity वाले एटम क्या है बॉन्डेड है। तो इसमें क्या होता है, ठीक, तो वो बॉन्ड क्या होता है वो कंप्लीटली प्योर कोवैलेंट बॉन्ड होता है। इसे क्या बोलते हैं हम लोग, प्योर कोवैलेंट, यानी वहां पे क्या होगा कोई चार्ज डेवलप नहीं होगा, कि कोई भी एटम क्या करेगा इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट नहीं करता है। जैसे मैंने यहाँ पे सी एल टू का एग्जाम्पल लिया तो दोनों की electronegativity सेम है, तो ये पूरा, ये क्या पूरा का पूरा क्या है प्योर कोवैलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे कोई भी चार्ज डेवलप नहीं होगा। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे आता है, क्योंकि यहाँ पे ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि इलेक्ट्रॉन दोनों कहाँ रहते हैं, equidistance of the two bonded nuclei, यानी दोनों इलेक्ट्रॉन कहाँ रहेंगे बॉन्ड के अंदर इक्वी डिस्टेंस पे रहेंगे, यानी कोई ज़्यादा अट्रैक्ट नहीं कर रहा है अपने तरफ, ठीक है, वो बीचों बीच रहेंगे बॉन्ड में। एग्जाम्पल दिया है H two C L two, ठीक है, ऑक्सीजन में, हाइड्रोजन में, तो ये सारे एग्जाम्पल हैं, ठीक। ये सब क्या है हमारे होमो न्यूक्लियर वाले हैं। तो यहाँ पे तो देखिए प्योर कोवेलेंट बॉन्ड हो गया जब सेम टाइप के एटम हो गए। देखिए जैसे एग्जांपल यहाँ पे देखिए दिया हुआ है आप लोगों का डायग्राम में क्लोरीन का केस, तो क्लोरीन के जो दोनों इलेक्ट्रॉन है बॉन्ड वाले कहाँ है, बीचों बीच है बॉन्ड के, ठीक है, बीच में लाई कर रहे हैं, ये सब लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो इस मॉलिक्यूल को हम लोग क्या बोलेंगे, प्योर कोवेलेंट बॉन्ड है, और ये मॉलिक्यूल कैसा है, नॉन पोलर। पोल का मतलब क्या होता है चार्ज, और नॉन मतलब नहीं है, यानी चार्ज उस पर डेवलप नहीं हो रहा है, वो मॉलिक्यूल कैसा है नॉन पोलर टाइप का है, shared electron between the covalent bond. लेकिन अब यहाँ पे देखिए जो मैंने स्टार्ट में केस लिया था हाइड्रोजन क्लोराइड का, तो कुछ भी ले सकते हैं हम लोग, क्या करते हैं आइए ले लेते हैं एच एफ का केस, तो हाइड्रोजन फ्लोराइड ले लेते हैं क्योंकि फ्लोरीन अभी इलेक्ट्रोनिगेटिव ज़्यादा मिल गया हमें। तो अब देखिए यह है क्या कि ये क्या है हेट्रोन्यूक्लियर वाले मॉलिक्यूल्स है, यानी दोनों न्यूक्लियस क्या है अलग अलग एटम के हैं यहाँ पे, यानी दोनों एटम क्या है डिफरेंट टाइप के हैं बॉन्ड के अंदर। तो क्या करेगा कि फ्लोरीन ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, तो इलेक्ट्रॉन जब अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा तो इस पर क्या होगा पार्शियल निगेटिव, इस पर आएगा पार्शियल पॉजिटिव। तो ये बॉन्ड क्या है कोवैलेंट तो है ही, और कोवैलेंट के साथ साथ क्या है, इस पे आयनिक चार्ज भी क्या हो गया, आयनिक नेचर भी इसके अंदर डेवलप हो गया, यानी ये पार्शियल आयनिक करेक्टर इसके अंदर क्या हो गया, आ गया। तो इसे क्या बोलेंगे, पोलर कोवैलेंट बॉन्ड। ये क्या बन गया, पोलर कोवैलेंट बॉन्ड, ठीक। तो यही हमें क्या करना है, ध्यान देना है। तो इफेक्ट ऑफ electronegativity, क्या इफेक्ट हुआ, तो electronegativity का इफेक्ट यही पड़ा कि बॉन्ड क्या बन गया, पोलर बन गया, उस पर पोल जनरेट हो गया, पॉजिटिव और निगेटिव, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है, जो एटम का, जो मॉलिक्यूल का जो शेप होगा वो भी डिस्टॉर्टेड हो जाएगा, ठीक है, जो कि हम लोग फजान रूल में पढ़ चुके हैं, ठीक है, वो आयनिक वाले केस में था, लेकिन यहाँ भी क्या होगा, देखिए इलेक्ट्रॉन क्लाउड को अपनी तरफ क्या कर रहा है, ये शिफ्ट कर रहा है, तो इसके तरफ ज़्यादा इलेक्ट्रॉन क्लाउड है, इसके तरफ क्या है, कम है, ठीक, जैसा कि आयनिक बॉन्ड में हम लोग को देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो आयनिक बॉन्ड में electronegativity का कोई काम नहीं है, कोवैलेंट बॉन्ड में है, लेकिन ये केवल क्या है, समझाया गया है कि जैसे आयनिक बॉन्ड में क्या होता है, ठीक है, एक बड़ा हो जाता है, ज़्यादा निगेटिव वाला छोटा वाला हो जाता है, पॉजिटिव वाले का साइज क्या होती है, घट जाती है। तो ऐसा ही कोवैलेंट बॉन्ड में भी देखने को मिलेगा, थोड़ा सा आयनिक नेचर बॉन्ड का, ठीक है। तो ये पार्शियल कोवैलेंट और पार्शियल आयनिक नेचर इसके अंदर क्या होगा, डेवलप हो जाता है अगर electronegativity एक एटम की ज़्यादा होगी तो। देखिए यहाँ पे आप लोगों का थ्योरी पूरा गिवन है, जिसे आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं, ठीक है। Covalent bond between two species of the different electronegativity, the other hand the become the polarise, वो बॉन्ड क्या होगा, पोलराइज हो जाएगा, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन क्लाउड क्या होते हैं, पुल्स हो जाते हैं, खिंचा जाते हैं एक एटम की ओर, और ठीक है, जिसकी वजह से क्या होगा, partial positive partial negative, delta मतलब क्या होता है, पार्शियल चार्ज डेवलप हो गया वहां पे, और बॉन्ड कैसा बन गया, पोलर बन गया, ठीक है, ठीक। तो देखिए ये था हमारा electronegativity, जिसको हम लोग यहाँ पे पढ़ लिए पूरी तरह से अच्छे से, और इसमें हम लोग क्या देख रहे थे, फैक्टर देख लिए और इसके ट्रेंड्स को देख लिए। अब देखिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे electronegativity केस में कि electronegativity को कैसे डिटरमाइन करते हैं, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, अगले वीडियो में पढ़ेंगे डिटर्मिनेशन ऑफ electronegativity, जिसको क्या किया था पॉलिंग ने, हुंड मिलकन ने, ठीक, और, और लोगों ने क्या किया था, इसको समझाया था अलग अलग तरीके से कि electronegativity को डिटरमाइन कैसे करना है, यानी कि इस एटम का electronegativity कितना है, ठीक है। तो अब ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव तो बोल दिए, लेकिन उसको क्या करेंगे, वैल्यू उसको कैसे निकालेंगे, यानी हम लोग क्या करेंगे, इसके क्वांटिटेटिव एस्पेक्ट को यहाँ पे देखेंगे अगले वीडियो में। तो इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you.